तो दोस्तों, अगर आपको भी P zero double three five अगर आपको स्कैनिंग में कोड आ रहा है तो वो है Crankshaft Position Sensor का, और वो क्यों आता है और किस लिए आता है और किस तरीके से आप उस एरर को डिलीट कर सकते हो और किस तरीके से उसको फिक्स कर सकते हो, इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और अभी तक आपने हमारे आई जी Garage चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो लाल बटन आ रहा है उसको क्लिक मार के सब्सक्राइब जो है ज़रूर कर दीजिए। तो दोस्तों P0335 जो है Crankshaft Position Sensor का आता है। तो Crankshaft Position Sensor क्या काम करता है और कहाँ पे लोकेशन उसका रहता है, तो सबसे पहले वो जानेंगे। तो Crankshaft Position Sensor जो है क्रैंक की पोजीशन यानी कि जो पिस्टन की जो पोजीशन रहती है, चार पिस्टन रहते हैं और वो चारों पिस्टन कहाँ पे पोजीशन है उसकी, वो पोजीशन दिखलाने के लिए Crankshaft Position Sensor रहता है और वो पोजीशन वो ECM को दिखलाता है। यानी कि ये पोजीशन में अभी ये पिस्टन है बोल के वो सिग्नल जो है ECM को पहुंचाने के लिए Crankshaft Position Sensor है। और अगर वो सेंसर ख़राब हो गया या फिर कुछ भी उसको हो गया तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि वो पोजीशन ही नहीं दिखलाएगा तो आपकी गाड़ी स्टार्ट किस तरीके से होगी। तो इसलिए Crankshaft Position Sensor जो है आपको क्रैंक के जो फ्लाईव्हील रहती है, यानी कि जो गियरबॉक्स की जो फ्लाईव्हील रहती है, अंदर रहती है फ्लाईव्हील, जो गियरबॉक्स और जो ब्लॉक जो यहाँ पे मिलता है वहाँ पे आपको Crankshaft Position Sensor देखने के लिए मिलेगा। अगर ford की गाड़ी है तो आपको timing बेल्ट जो आता है वहाँ पे आपको मिलेगा। जो क्रैंक फिरता है यानी कि जो सामने और जो पीछे क्रैंक जो रहता है वहाँ पे एक आपको पुल्ली मिलेगी, यानी कि एक व्हील मिलेगी और उस व्हील को कनेक्टेड रहता है Crankshaft Position Sensor, यानी कि वो व्हील जिस तरीके से फिरेगी, वो जो पोजीशन रहती है उसके अंदर एक पॉइंट रहता है, वो पोजीशन में किस तरीके से फिरेगी वो सिग्नल देने के लिए आपको Crankshaft पोजीशन वो टाइम जो है वो जगह जो है लोकेटेड रहेगा। यानी कि या तो वो पीछे रहेगा, यानी कि जो गियरबॉक्स और ब्लॉक के बीच में जहाँ पे गियरबॉक्स और ब्लॉक मिलता है वहाँ पे रहेगा, या फिर सामने जो timing बेल्ट आता है गाड़ी का वहाँ पे रहेगा। तो सबसे ज़्यादा जो है गियरबॉक्स साइड रहता है, आपको गियरबॉक्स साइड जो है आपको मिल जाएगा। अगर ford की कोई गाड़ी है तो आपको यहाँ पे timing बेल्ट के जगह मिल जाएगा। तो Crankshaft Position Sensor किस तरीके से काम करता है आपको पता हो, हो गया होगा। तो वो किस तरीके से ख़राब होता है, अगर वो दो चांस है ख़राब होने के, यानी कि चेक इंजन आने के Crankshaft Position Sensor के, या तो उसकी वायरिंग कट हो गई होगी या फिर वो सेंसर ही ख़राब हो चुका होगा। इसके अलावा वो कुछ भी नहीं होता। आपको सबसे पहले उसकी वायरिंग चेक करनी पड़ेगी कि वायरिंग सही से काम कर रही है नहीं, करंट उसके तक पहुंचा, पहुंच रहा है या नहीं, आपको चेक करना पड़ेगा। आप सिंपल उसका जो सेंसर का ये रहता है उसको निकाल लीजिए और वहाँ पे उसकी वायरिंग जो है चेक करिए।
और चेक करने के बाद अगर आपकी वायरिंग सही है तो आप सेंसर निकाल के नया भा दीजिए, क्योंकि सेंसर ही ख़राब हो चुका है। अगर वायरिंग ख़राब है यानी कि वायरिंग में करंट नहीं आ रहा तो वायरिंग कहाँ पे कट हो गई होगी उसको ठीक करिए, आपका सेंसर जो है काम करना स्टार्ट हो जाएगा। तो दो ही चीज़ के वजह से कि सेंसर जो है आता है चेक इंजन आपको Crankshaft Position Sensor का P0335, आपको वायरिंग ख़राब हो रहेगी या फिर उसका सेंसर ही ख़राब हो चुका होगा, तो वो आप जो है रिप्लेस कर दीजिए। रिप्लेस करने के बाद आप जो है अपने ओबीडी स्कैनर से या फिर कोई भी आप जो स्कैन किए हुए हो उससे उसको एरर कर दीजिए और उसके बाद आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। अगर p0335 अगर आपको आ रहा है तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि वो Crankshaft Position Sensor है, पोजीशन ही नहीं बता रहा ECM को, तो आपकी गाड़ी कैसे स्टार्ट होगी। तो आप इस तरीके से करिए और आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। और आपको ये देख सकते हो कि ये जो मैंने सेंसर दिखाया हुआ है ये वॉल्क्सवैगन पोलो का है और ये बहुत अंदर है और आपको ये निकालने के लिए फ्लाईव्हील निकालनी पड़ेगी, फ्लाईव्हील निकालने के लिए गियर बॉक्स निकालना पड़ेगा। तो ये एक एक गाड़ियों का इतना अंदर रहता है, लेकिन बहुत सारे स्विफ्ट, इर्टिगा और भी जितने भी हमारे इंडियन गाड़ियाँ हैं, tata के और जितने भी गाड़ियाँ हैं उसका बाहर रहता है और कुछ गाड़ियों का अंदर दिया रहता है, लेकिन ये जल्दी ख़राब नहीं होता। आप देखिए अगर आपको ये आ रहा है तो आपकी गाड़ी बंद रहेगी और आप जो है इस तरीके से करके आप उसको फिक्स कर सकते हो। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए IG Garage चैनल।